Very very good morning to all of you. तो डियर स्टूडेंट, आज की क्लास में हम Stock और फ्लो पे फोकस करेंगे और फिर इसके बाद हम सर्कुलर फ्लो को कंटिन्यू करेंगे, जिसमें कि हम थ्री सेक्टर मॉडल में हम गवर्नमेंट मॉडल को भी ले आएंगे, उसके बाद फोर्थ सेक्टर या ओपन इकोनॉमी मॉडल में हम इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को भी ले आएंगे। और ये चीजें क्या हैं और एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे ये मैं जब पढ़ाऊंगा तब बताऊंगा। फिलहाल अभी मैं आपको बता रहा हूँ Stock and Flow, और Stock and Flow से क्वेश्चन किस टाइप के एग्जाम में आ सकते हैं, मैं इसकी बात करूंगा। चलिए पहले समझते हैं Stock क्या है। देखिए बच्चे, कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनकी क्वांटिटी को मेजर करने के लिए आपको बस एक पॉइंट ऑफ टाइम चाहिए। आप झट से बता सकते हैं कि भैया इतनी मात्रा पड़ी है आपको, इसको कहते हैं पॉइंट ऑफ टाइम। अगर आप पॉइंट ऑफ टाइम में जिस चीज को मेजर करना पॉसिबल है वो सारी चीजें Stock की कैटेगरी में आती हैं। और बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जिनकी क्वांटिटी को मेजर करने के लिए आपको एक पीरियड ऑफ टाइम चाहिए, वो सारी चीजें फिर फ्लो के अंदर आएंगी। फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं चीज को। मान लीजिए आप मुझसे बोलते हैं सर इस महीने आपकी कितनी इनकम होगी, वो तो मेरे COURSE के ऊपर डिपेंड करता है, कितने बच्चे इसमें एनरोल होते हैं उस पर डिपेंड करता है, तो मैं नहीं बता पाऊंगा अभी, मैं बोलूंगा महीना होने दीजिए, मैं तभी बता पाऊंगा इस महीने मेरी कितनी इनकम हुई। तो ये फ्लो हो गया मेरी इनकम। आप मुझे बोलते हैं सर आपका बैंक बैलेंस क्या है, मैं बता दूं ये है। इसके लिए मुझे कुछ हिसाब लगाने की या कोई टाइम ड्यूरेशन की नीड नहीं है, मैं पॉइंट ऑफ टाइम बता सकता हूं आपको कि जी मेरा बैंक बैलेंस ही है। तो मेरा बैंक बैलेंस क्या हो गया, ये एक Stock हो गया। आपको बात समझ में आई Stock and Flow क्या होता है? क्लियर है बच्चे? तो फ्लो का मतलब ये कि जो चीजें अभी चल रही है कंटिन्यूटी में है फ्लो। Stock का मतलब है जो चीजें प्रिपेयर होके रखी हुई हैं। क्लियर है? और जो चीजें प्रिपेयर करके रखी हुई हैं आपको मालूम होता है उसकी क्वांटिटीज, उसके लिए आपको पॉइंट ऑफ टाइम चाहिए। और जो चीजें चल रही हैं उसको आप क्या बोलोगे, उसको आप फ्लो बोलोगे। For example, what is the meaning of stock? Stock variable refer to that variable which is measured at a particular point of, point of time, point in time. इसको आप मेजर किस कर सकते हो, पॉइंट ऑफ टाइम पे। For example, stock of goods in the godown, godown में कितना Stock पड़ा हुआ है, तो वो ऑलरेडी प्रिपेयर होकर रेडी होके बन चुका है ना, वो तैयार है, तो वो हमारे लिए क्या Stock as on the thirty first January two thousand twenty one. It means stock variables are not time dimensional. तो Stock के लिए हमें किस, कोई भी एक टाइम की नीड नहीं है, एक पॉइंट ऑफ टाइम में बता सकते हैं हम। Some more example of the stock variable are the national wealth. हमारी नेशनल वेल्थ कितनी है हम बता सकते हैं, नेशनल कैपिटल कितनी है बता सकते हैं, मनी सप्लाई एटसेट्रा। जैसे कि लोग, जैसे कि जब 500 के नोट 1000 के नोट हुए थे, बंद हुए थे, तो उस समय मालूम था कि हमारे पास में हमारी वेल्थ कितनी है, हमारे पास मनी सप्लाई कितनी है। तो सारी चीजें क्या है, ये सारी चीजें हमारे आ जाती हैं Stock के अंदर। And what is the meaning of flow? तो फ्लो में flow variable refer to that variable, मैंने अभी बताया आपको, फ्लो का मतलब वो होता है जिसको, जिसकी क्वांटिटी को मेजर करने के लिए आपको एक पीरियड ऑफ टाइम की रिक्वायरमेंट है। और फ्लो वर्ड भी ऐसा है कि फ्लो मतलब ये चीजें चल रही हैं, और जो चीजें चल रही हैं तो अभी इसकी क्वांटिटी को आप कैसे मेजर कर सकते हो, आपको एक पीरियड ऑफ टाइम चाहिए। क्लियर है? अब ये हमारा national income, national wealth stock है, वो हमें पहले से मालूम हमारी वेल्थ कितनी है, पर National income तो, तो पूरे साल के बाद ही पता लगेगा ना हमें, तो ये मेरे लिए फ्लो में आ जाएगा। क्लियर है बच्चे? अब आ, Stock कितना माल बन के तैयार हो चुका है, Stock है वो, बट कितना अभी आउटपुट होगा उस टाइम क्या पता लगेगा, तो मेरे फर्म का प्रोडक्शन लेवल क्या रहने वाला है इस महीने, ये फ्लो हो गया। तो आइए समझते हैं। Flow variable refer to that variable which is the measured over a period of time. इसको मेजर करने के लिए पीरियड ऑफ टाइम चाहिए। For example during the month, एक मंथ में कितने गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन होगा, production during the month of January 2021, तो जनवरी में कितना प्रोडक्शन होगा, तो इसके लिए एक जनवरी का महीना तो कोई पॉइंट ऑफ टाइम नहीं है ना, एक पूरा पीरियड हो गया, तो ये फ्लो है। Birth rate in the year 2020, अब 2020 क्या है, कोई पॉइंट ऑफ टाइम नहीं है, पूरा कंप्लीट ईयर है, तो ये भी फ्लो है। National income in 2020 are flow variable, the period of a time could be a day, a week, ये पीरियड ऑफ टाइम होता है, एक दिन हो सकता है, एक वीक हो सकता है, अ ईयर हो सकता है, etcetera. It means flow variables are time dimensional, इसको एक टाइम लगता है। They are the measured for the period of time. ये बात समझ में आपको आगे बच्चे Stock और फ्लो में हमें हर चीज लेके चलना है, अभी तो आपका पहले बेस ही बन रहा है। अब देखिएगा difference between the stock and flow की अगर हम बात करें कि इस पे क्या डिफरेंस रहता है, तो ऑलरेडी आप समझ चुके हैं इस चीज को। मीनिंग में इसको पॉइंट ऑफ टाइम में मेजर कर सकते हो, इसको पीरियड ऑफ टाइम में। देखिएगा stock variable refer to that variable which is the measured at a particular point of time, और flow variable refer to that variable which is the measured over a period of time. Clear है बच्चे? आगे आपके पास में है time dimensional. Stock time dimensional नहीं होता है, it does not have a time dimensional, और इस पे टाइम डायमेंशनल होता है। Nature of concept, it is the static concept और ये डायनामिक कॉन्सेप्ट। स्टैट्स के अंदर इसको हम मेजर करते हैं, डायनामिक कॉन्सेप्ट मतलब कि ये एक बड़ा कॉन्सेप्ट होता है जो कि चलता रहता है। क्लियर है? ये स्टैटिक और डायनामिक का मतलब ये हो गया कि स्टैटिक का मतलब हो गया कि भैया एक बार होकर के तैयार होकर पड़ा हुआ है, रखा हुआ है वो आपके पास में, तो स्टैटिक कॉन्सेप्ट। डायनामिक का मतलब कि जो प्रोसेस में अभी भी है, जिस जो कि कंटिन्यूटी में काम जिसपे चलता रहता है, होता रहता है, चलता रहता है।
Example, population of India stock है, total number of Maruti cars in Delhi stock है, मनी सप्लाई Stock है, नेशनल वेल्थ Stock है, ठीक है ना, quantity of wheat at store stock है, और ये नंबर ऑफ बर्थ्स ड्यूरिंग, ये पूरा एक पीरियड आ गया ना यहाँ पर, तो इसलिए फ्लो आ गया। मारुति कार्स, ये पीरियड आ गया ना मेंशन, तो ये आपका फ्लो आ गया। क्लियर है ना? तो ये सारी चीजें, नेशनल वेल्थ आपका Stock होता है, बट National income आपका फ्लो होता है। क्लियर है? अब आपके पास में कितना आपने स्टोर कर रखा है, ये Stock है, जो चीजें प्रिपेयर हो चुकी है, बड़ी चीजें चल रही है प्रोडक्शन में, प्रोड्यूस में, ये चीजें क्या आ जाएगी, फ्लो आ जाएगा। तो कुछ टर्म्स है, पीरियड ऑफ टाइम आ जाता है और चीजें फ्लो में चल रही होती हैं, तो डिफ्रेंशिएट कर पाओगे आप। हाँ जी, अब मैं बात करता हूं आपके explain the concept of real flow, explain the concept of real flow. देखिए बच्चों, इसके बारे में पहले भी डिस्कशन मैंने करा था कि एक इकोनॉमी बेसिकली किस तरीके से काम करती है। देखिए इकोनॉमिक ग्रोथ क्या होता है ये समझना होगा आपको, कुछ सवाल है उसको भी आपको समझना चाहिए, कैसे वो समझिए पहले। आज कुछ चर्चा कर लेते हैं, ये बेस आपका आगे तक काम आएगा। क्या कभी आपके मन में ये ख्याल आया कि यार आ, पैसे की कमी है भारत के पास में, या भारत में सारे गरीब लोग हैं, तो इन लोगों को अमीर क्यों नहीं बनाया जा सकता है? हमारे पास में तो नोट छापने की मशीन जबकि है, अपनी खुद की करेंसी है, हमारी खुद की मशीन है, तो नोट छाप छाप के छापने में जाता है क्या है, पेपर ही तो लगता है, छाप करके इन गरीबों को बांट दे, बेचारे गरीब भी अमीर से ऊपर हो जाएंगे, मतलब ये गरीब भी अमीरी में आ जाएंगे या फिर इनकी स्थिति भी बेहतर हो जाएगी और ये भी अपनी जिंदगी सही से जी पाएंगे। तो सरकार ये क्यों नहीं करती है, इनको क्यों गरीब रहने देती है? एक ये सवाल है। तो आप मेरी बात समझिएगा, बेसिकली क्या है इसके, इस बात को पहले डीप पे समझेंगे तो आप इकोनॉमिक ग्रोथ को समझ पाएंगे, तो फिर आप इकोनॉमिक ग्रोथ को समझ पाएंगे तो आप फिर सर्कुलर फ्लो के इंपॉर्टेंस को समझ पाएंगे, और जब आप सर्कुलर फ्लो के इंपॉर्टेंस को समझ पाएंगे तब जाकर के आपको सर्कुलर फ्लो समझ में आएगा। तो यहां पर मान के चलिए आपके मन में एक सवाल है कि हमारे भारत में इतने लोग गरीब हैं और गरीबी रेखा से नीचे जी रहे हैं। मैं फिर से रिपीट करता हूं बच्चे कि अगर आपके मन में एक क्वेश्चन है, क्या कभी आपने सोचा है कि भारत में जो गरीब लोग हैं, जो बिलो the poverty line है, जो अपनी बेसिक नेसेसिटीज को भी फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं, तो उनको आ, सरकार क्यों नहीं सपोर्ट कर सकती है? सरकार के पास में जब अपनी करेंसी इश्यू करने की मशीनरी वगैरह है, पूरा का पूरा सेटअप है, बस पेपर पे छापना ही तो है और इन गरीब तक कोई पैसा पहुंचा दे तो इनकी जो सिचुएशन है वो बेटर हो जाएगी। तो गवर्नमेंट क्यों नहीं करती है ये सारी चीजें? आपके मन में अगर ये सवाल है तो इसका जवाब आज आप सुन लीजिए।
बच्चे देखिएगा, मान लीजिए कि मेरी लाइफ जो कंफर्ट है ना, वो किसी नोट को मैं डायरेक्टली यूज नहीं कर रहा हूं। मैंने जो पहना हुआ है ना, मैंने यहाँ पे कोई 500 2000 के नोट नहीं पहने हुए। अभी घर जाके जो मैं खाना, ये क्या है, ये एक गुड्स है, ये स्वेटर पहना हुआ मैंने, जो कि किसान जो है पैदा करता है, धागा बनता है फैक्ट्री में, धागा बन कर करके फिर वो धागे से फिर स्वेटर को बनाया बनाया जाता है। क्लियर है बच्चे? और मैं कभी घर जाऊंगा, लंच करूंगा, तो लंच के लिए भी मैं वहां पे कोई नोट 200 का या 500 का नोट या सिक्के मैं नहीं खा रहा हूँ, मैं गुड्स एंड सर्विसेज का ही कंजम्पशन कर रहा हूँ। और गुड्स एंड सर्विसेज किसी और का होगा, किसी ने पहुंचाया होगा, किसी ने उसको बनाया होगा, किसी ने उसमें कुछ चेंज करी है, तब जाकर के मैं उसको कंज्यूम कर पा रहा हूँ। तो कहीं ना कहीं मेरी लाइफ की जो नेसेसिटीज है उसको फुलफिल गुड्स एंड सर्विसेज कर सकती है, करेंसी नहीं कर सकती है। एग्री करते हैं इस बात से आप? आप ना तो उस करेंसी को, ना तो उस, उसको आप ओढ़ सकते हो, पहन सकते हो, सो सकते हो, खा सकते हो, पी सकते हो, वो आपके किसी भी काम का नहीं है। बेसिकली आपकी लाइफ जो है कंफर्ट रहती है और आप अपनी नीड्स को फुलफिल गुड्स एंड सर्विसेज के थ्रू ही करते हैं। और अगर आपको लग रहा है कि भैया करेंसी इशू कर दिया जाए, मान के चलिए कि आप सुबह उठते हैं और आपका दरवाजा खोलते हैं और घर के आगे नोट का बंडल पड़ा हुआ है, और ऐसा सबके घर के आगे पड़ा हुआ है, सरकार ने नोट छापा, सबको पहुंचा दिया, कोई गरीब नहीं रहेगा। तो मैंने सोचा यार ये बात भी सही है, पैसा आ गया, काम पे क्यों जाऊं, काम पे निकल ही रहा था, बॉस को फोन करा, भाई अब काम बंद। मेरे दिमाग में ख्याल आया पैसा बहुत ज्यादा है, ब्याज इतना आ जाएगा, काम करने की जरूरत नहीं है, रेंट वेंट आ जाएगा, इससे इन्वेस्टमेंट कर देंगे, भाई पूरा बैग भर भर के पैसा रख के गए हैं आगे। बॉस को फोन करा, मैं काम पे नहीं आऊंगा। मैंने पैसा रखा कि इस पैसे से अपनी पूरी जिंदगी, अपनी सब कुछ अच्छे से जीऊंगा। ऐसा सर मेरे साथ में नहीं हुआ, ऐसा किसान के साथ में भी हुआ। किसान ने बोला खेत में क्या ही करेंगे जाकर के, अपने घर बैठते हैं। डॉक्टर ने बोला यार कहाँ जाना हॉस्पिटल वगैरह में, अपने घर बैठते हैं, अपनी जरूरत के लिए तो मेरे सब कुछ तो आ ही गई है। डॉक्टर बैठ गया, किसान बैठ गया, जो पानी की सप्लाई होती है, पाइपलाइन के जो लेबर होते हैं, मजदूर होते हैं, वो बैठ गए, रोड बनाने वाले बैठ गए, सब बैठ गए। अब आपकी स्थिति क्या है, सबके पास में पैसा तो है, लेकिन अब बाजार में खाने के लिए फूड नहीं है, पहनने के लिए कपड़े नहीं है, कपड़े बेचने के लिए कोई आय थोड़ी नहीं रहा है, तो उसके पास ही पैसा पहुंचा है। तो अब बताइए आपकी स्थिति कैसी हो गई है। अब आप भूखे प्यासे, कहीं कोई कपड़े नहीं, कुछ नहीं, आप ऐसी जिंदगी में आप आ जाएंगे। तो क्या ये आपका ग्रोथ है या आप बैकवर्ड चले गए? आप बैकवर्ड चले गए। क्लियर है बच्चे? तो ये हम जो करेंसी को जब इशू करते हैं वो तभी इशू करते हैं जबकि पहले गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो पाए। अब आप मान के चलिए कि मेरे को कहीं पर भी जो ऐसी स्थिति है, अब सब जगह पर अब जो है भुखमरी आ गई है, कहीं पर भी अनाज नहीं है, तो वही जो अनाज है जो पहले शायद पचास रुपए किलो था, अब वही चीज मैं लाख रुपए किलो लेकर के आ रहा हूँ, क्योंकि भैया कोई बना ही नहीं रहा, जिसके पास में है वो उसने वही उसके पास भी पैसा, उसको भी जरूरत नहीं, बट किस तरीके से मैं लेकर के आया तो लाख रुपए किलो लेकर आया। इन्फ्लेशन जनरेट हो गया, महँगाई जनरेट हो गया, सबको चाहिए था वो तो, सबके पास पैसा पड़ा था, दो भाई मुझे दो मुझे दो। और क्या था, सप्लाई कम थी, डिमांड उस हिसाब से ज्यादा हो गई थी। उस वही पचास की चीज लाख रुपए में जाकर के आपने जाके खरीद लिया, तो चलो लाख की भी बिकी, बट अगर ये एक पेन है, ये दस की जगह मैं लाख रुपए में बेच दूँ, तभी भी तो एक ही जरूरत पूरी करेगा, बाकी लोग तो फिर भी इसके बिना ही रहेंगे। तो इन्फ्लेशन बढ़ गया, कीमत बढ़ जाने से सॉल्यूशन नहीं हो जाएगा, क्योंकि तब भी वो कम, इन्फ्लेशन आता इस वजह से है कि सप्लाई कम है, डिमांड ज्यादा है, तो महँगा हो तो जाता है, लेकिन वो बाकी लोग उससे वंचित रह जाते हैं, उसके बिना रह जाते हैं, तो कहीं ना कहीं उनकी लाइफ जो स्ट्रगल और सर्वाइवल में चली जाती है। तो एक तो इन्फ्लेशन आ गया, दूसरी बात है कि आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी नहीं हुआ और आप अपने बैकवर्ड हो गए, आप गुड्स एंड सर्विस के बिना अपनी लाइफ को स्पेंड कर रहे हैं, ये सिचुएशन आ गई है। तो क्या इससे इकोनॉमिक ग्रोथ हुई पैसे छाप करके आपके घरों तक पहुँचा देने से? नहीं, इससे इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं हुई, इससे उल्टा हमारी इकोनॉमी और बैकवर्ड में चली गई। ये बात समझ में आपको आई? इसलिए कोई भी गवर्नमेंट इस तरह के काम नहीं करती है। कुछ ऐसे देश हैं उदाहरण के लिए जिन्होंने ये काम किया, इतने इस, इस स्तर पे नहीं किया जिस स्तर पे मैंने बताया आपको, लेकिन ऐसे काम किए। पाकिस्तान उसमें से एक है, श्रीलंका भी एक है, जिम्बाब्वे भी उसमें से एक कंट्री है। सबका अपना अपना इतिहास रहा है अगर आप पढ़ेंगे तो। यहां पर भारत में भी काफी हद तक चीजें, कुछ कुछ चीजें ऐसी रही थी एक समय पर 1990 से पहले पहले, इकोनॉमिक रिफॉर्म से पहले पहले। लेकिन मैं आपको बात कर लेता हूं श्रीलंका का ही अभी हाल में या पाकिस्तान का ही, जैसे कि आप सुनते हैं, ये इन्होंने यही अपनी समझ होशियारी दिखाई कि हम पैसे छाप देते हैं और या फिर पैसा हम उधार ले लेते हैं। अब छाप देने से, उधार लेने से गुड्स एंड सर्विसेज का तो प्रोडक्शन नहीं होगा। और उस वजह से क्या हुआ कि वहां पर जो है जो चीजें हमारे यहाँ बीस रुपए की है, वहां पर वो चीजें पांच सौ रुपए की हैं। यही तो, यही तो एक बड़ा कारण बना। और पांच सौ रुपए होने के बाद भी सब लोगों तक वो चीजें अवेलेबल नहीं है, क्योंकि लोग लेने के लिए भी तैयार है तो वो सबको फुलफिल नहीं कर पाएगी वो। तो इसलिए तो हम आ, उसको एक मेम्स वगैरह बनते रहते हैं कि आप पे आटा नहीं है या फिर आप पे प्याज नहीं है, ऐसी चीजें हम चलती हैं। क्यों? इसी पॉलिसी के। तो पाकिस्तान आगे गया, पीछे गया, पीछे गया। तो आपको एक बात समझ में आई कि गुड्स एंड सर्विसेज का फ्लो होना जरूरी है इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए, ना कि सिर्फ करेंसी का फ्लो होना जरूरी है। ये बात समझ में आई बच्चे? और तो ये तभी पॉसिबल हो पाएगा जब जो काम करेगा तभी उसको पैसा दिया जाए, ताकि पैसे को देने से पहले काम आ जाए, गुड्स एंड सर्विसेज आ जाए, फिर पैसा दूँगा, फिर वो डिमांड करने जाएगा, तो मार्केट में चीजें अवेलेबल रहेंगी, इन्फ्लेशन नहीं आएगा और लोगों की नीड्स फुलफिल होंगी, गुड्स एंड सर्विसेज होंगी।
इसी को हम बोलते हैं सर्कुलर फ्लो। बात समझ में आया या नहीं आया आपको? क्लियर है? अब सर्कुलर फ्लो की अगर मैं बात कर रहा हूं बच्चे, तो सर्कुलर फ्लो में बेसिकली यहां पर अभी मैं दो सेक्टर इकोनॉमी रख रहा हूं। धीरे धीरे मैं गवर्नमेंट भी लाऊंगा, धीरे धीरे मैं बैंकिंग सेक्टर भी लाऊंगा, धीरे धीरे मैं आपका इंपोर्ट और एक्सपोर्ट भी लेकर के आऊंगा, बट एक एक करके पढ़ेंगे हम। देखिए सर्कुलर फ्लो की अगर मैं बात करता हूं तो how many types of the circular flow? There are two types of the circular flow, first of the real flow and money flow. तो there are the two types of circular flow, real flow and money flow. मैं रियल फ्लो की बात कर देता हूं पहले। देखिए दो चीजें होती हैं, एक हाउस होल्ड होता है, एक फर्म होता है। एक हाउस होल्ड, अब हाउस होल्ड क्या है? हाउस होल्ड का मतलब क्या है कि परिवार। अब परिवार किसके परिवार की बात कर रहा हूं मैं, अपने और आपकी। देखिए Macro economy है, यहां पर भारत में जितनी भी फैमिली है, आपकी फैमिली, मेरी फैमिली, अंबानी की फैमिली, प्रधानमंत्री मोदी जी की फैमिली, जिनकी भी फैमिली है, वो सब हाउस होल्ड की कैटेगरी में आते हैं। उन सबको मैं एक ही नाम दूंगा, हाउस होल्ड। क्लियर है? और एक हो गया फर्म। जितनी भी फर्म है, मेरी छोटी सी कंपनी है, किसी छोटी सी फर्म है, किसी कुछ बिजनेस है, किसी कुछ काम है, जो भी है, सब के सब फर्म के नाम में आ गया। और सबसे पहले क्या होता है, अगर मैं गुड्स एंड सर्विसेज के फ्लो की बात करता हूं तो सबसे पहले ये चीजें निकलती कहां से? एक हाउस होल्ड से। कोई फर्म ऐसे नहीं बन जाता है। अगर आपने कोई बिजनेस के बारे में सोचा मैं बिजनेस स्टार्ट करना है, तो सबसे पहले क्या आपने रिस्क नहीं लिया कि वो नहीं चलेगा तो आपको नुकसान झेलना पड़ेगा? तो सबसे पहले आप खड़े हुए, और आप कहां से आए? आप भी एक परिवार से उठ करके आए हो। तो सबसे पहले एक एंटरप्रेन्योर दिया एक हाउस होल्ड ने, उसके बाद आपने जमीन किराए पे ली, तो किसी हाउस होल्ड ने लैंड दिया, किसी के परिवार से मजदूर काम करने आए तो किसी के परिवार हाउस होल्ड से लेबर आ गया, किसी ने पैसा दिया कि लगाओ, फिर जब आगे आएगा तो मुझे लौटा देना, ब्याज लूंगा इसका मैं। कि, तो वो कहां से आया बंदा? वो भी हाउस होल्ड से आया। तो पहले चार चीजें हाउस होल्ड से निकलती हैं, land, labour, capital, entrepreneur, goods and services को बनने के लिए। तो ये लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्राइजेस, ये चार चीजें निकलती हैं और फर्म तक पहुंचती हैं। फर्म क्या करती है? लैंड को यूज करती है, लेबर यूज करती है, कैपिटल यूज करती है, एंटरप्रेन्योर यूज करती है, सब यूज करके गुड्स एंड सर्विसेज बनाती है। और वो गुड्स एंड सर्विसेज क्या होती है, बना करके फर्म क्या करती है, इसको फाइनली बेचती है। और ये जाता कहाँ है? खरीदते तो हम ही लोग हैं, तो वापस हाउस होल्ड का रिटर्न हो जाता है। तो हाउस होल्ड ने जो दिया उसको वापस में रिसीव किया। क्लियर है बच्चे? तो इस तरीके से जो है गुड्स एंड सर्विसेज का फ्लो हो पाया और लोगों की जरूरत पूरी हो पाई। अब पहले क्या होता था कि पहले इतनी सारी फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं हुआ करती थी कुछ समय पहले, क्योंकि फर्म नहीं हुआ करती थी, तो हाउस होल्ड से चीजें जाया नहीं करती थी। पहले सारे के सारे लोग एग्रीकल्चर पे डिपेंड होते थे, तो एग्रीकल्चर पे होते थे तो वो उस हिसाब से जो है फूड ग्रेन्स वगैरह ये प्रोड्यूस होता था, तो वो करते थे और वही खाते थे। बाकी फर्में थी नहीं, तो इसलिए कपड़ों का और बाकी शूज वगैरह, बाकी टेक्नोलॉजी, लैपटॉप्स वगैरह, ये सारी चीजें उस समय फिर अवेलेबल नहीं थी, और इसके बिना थोड़ा सा लाइफ थोड़ा सा टफ था, ट्रांसपोर्टेशन नहीं था।
बट आज के लोगों की लाइफ ज्यादा लग्जरियस लाइफ है। क्यों? क्योंकि आज हाउस होल्ड से ज्यादातर चीजें जा रही हैं और फर्म में उसको फ्लो मेंटेन हो पा रहा है। ये बात बच्चे समझ में आई या नहीं, बताएं जरा। डायग्राम नहीं बनाना बच्चे, ठीक है। हाँ जी, तो इसको हम बोलते हैं बच्चे रियल फ्लो। रियल है यार ये, क्योंकि हमारी लाइफ कंफर्टेबल होती है गुड्स एंड सर्विसेज से, तो गुड्स एंड सर्विसेज के फ्लो को ही हम रियल फ्लो कहते हैं। अब पैसा कितना भी घुमाना तो गुड्स एंड सर्विसेज बढ़ा ही नहीं, तो उससे कोई हमारी लाइफ में कोई चेंज थोड़ी हो जाएगा। अभी मैंने एग्जांपल लिया, तो इसलिए ये रियल फ्लो है। तो land, labour, capital and enterprises. तो हाउस होल्ड हमारे पास में इससे चीजें गई, फर्म में इसको दिया, तो ये रियल फ्लो है। तो वही बात कर रहा है रियल फ्लो की। Real flow refer to the flow of two sector services from the household to firm. कहां जाता है? सबसे पहले स्टार्ट कहां से होता है? हाउस होल्ड से फर्म के पास में। And the corresponding flow of the goods and services from, जो गुड्स एंड सर्विसेज कहां से आता है? फर्म से, from firms to household. Clear है बच्चे? As seen in the diagram the household provide the factor services. इसको हम क्या बोलते हैं? Factor services. फैक्टर मतलब जो संसाधन होता है ना, किसी चीज का प्रोडक्शन करते हैं तो उसके लिए आपको रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट होती है, तो रिसोर्सेज को हम फैक्टर बोलते हैं। क्लियर है? तो ये सारे क्या है? फैक्टर सर्विसेज है। तो as seen in the diagram the household provide factor services to the firm which is turn in providing, जो कि टर्न हो जाता है किसमें? जो गुड्स एंड सर्विसेज में, to them as the reward, as a reward उसको मिल जाता है। It is also known as the physical flow, इसको फिजिकल फ्लो भी कहते हैं, रियल फ्लो कहते हैं। There is a only exchange of goods and services between the two sector without involving of any money. इससे कोई मनी नहीं है, रियल फ्लो में बता रहा हूं आपको, आपको फिजिकल फ्लो की बात कर रहा हूं। Real flow determine the magnitude of the growth process. ये, ये जितना ज्यादा रियल फ्लो होगा उतना ज्यादा गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हुआ, और जितना ज्यादा हुआ उतने ज्यादा लोगों तक ये चीजें पहुंच पाएंगी और उतने ज्यादा लोगों की लाइफ पहले से कंफर्ट हो पाएंगी। तो ये ग्रोथ का एक जो है स्टेटस है, magnitude of the growth process in the economy. For example, when more factor services are offered to a firm, then the volume of the production will be the more and it speeds up the process of the economic growth. अब इन लाइन का मतलब समझ पाए आप? मैंने एग्जांपल लिया था, पुराने जमाने में ज्यादा फैक्टर सर्विसेज ट्रांसफर नहीं होती थी, तो उसके फिर लाइफ जो है थोड़ा टफ था उस समय, ट्रांसपोर्टेशन नहीं था, मेडिसिन नहीं था, बहुत सारी चीजें बहुत बहुत डिफिकल्ट थी। पर आज के टाइम पे जा रहा है तो आज के टाइम में हमारी लाइफ ज्यादा लग्जूरियस भी है। हमें हिसाब किताब करना है, हम फटाफट लैपटॉप पे या कैलकुलेटर पे कर लेते हैं, रिकॉर्ड रख लेते हैं, हम ऑनलाइन डेटा ट्रांसफर कर देते हैं। हम आज के टाइम पर किसी को शादी का कार्ड आपने भेज दिया बिना गए WhatsApp के थ्रू, तो ये सारी चीजें आज हमारी लाइफ पहले से ज्यादा कंफर्टेबल हो गया। मतलब कहीं ना कहीं कंफर्टेबल लाइफ का होना ही ग्रोथ कहलाता है, और इसी को इकोनॉमिक ग्रोथ कहते हैं। थोड़ी देर पहले मैंने बताया था। अब आप इस एक एक लाइन के इंपॉर्टेंस को समझ पा रहे होंगे मेरी इस कहानी के माध्यम से।
अगला explain the concept of money flow. अब मनी फ्लो में आप पैसे को देखिएगा, पैसे का फ्लो कैसा होता है। तो अभी आप पैसा सबसे पहले मेरे पास में, मेरे परिवार के पास में, आपके, आपके फादर के पास में पैसा फर्म से ही आता है। कैसे? आपने फैक्टर सर्विसेज दी, अगर आपने लैंड दे रखा हो फर्म को तो रेंट आपके पास में आ रहा है, पैसा तो आपके पास में फर्म से ही आया। और आपने लेबर दे रखा है तो वहां पे आपका वेजेस आया, फर्म से ही आया पैसा तो। अगर आपने कैपिटल लगा रखा है तो आपको इंटरेस्ट आया, फर्म से आया पैसा। अगर आप एंटरप्रेन्योर हैं तो आपको प्रॉफिट आ रहा है, फर्म ही दे रहा है पैसा आपको। तो जो मनी फ्लो है ना, स्टार्ट फ्रॉम फर्म बिजनेस। तो ये वही बात कह रहा है कि फर्म से सबसे पहले फैक्टर पेमेंट कहते हैं, जो फैक्टर सर्विसेज के बदले में जो रिटर्न आता है उसे फैक्टर पेमेंट कहते हैं। जिसने लैंड दे रखा है उसको रेंट, जिसने लेबर दे रखा है उसको वेजेस, जिसने कैपिटल दे रखा है उसको इंटरेस्ट, जो एंटरप्राइज है उसको प्रॉफिट आएगा। तो फर्म से कैश का मूवमेंट ऐसे होगा हाउस होल्ड पे, और हाउस होल्ड भी इस पैसे को उठा करके कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर देगी ऑन गुड्स एंड सर्विसेज पे, और जब खर्च करेगी तो पैसा वापस फर्म तक पहुंच जाएगा। आप ये मोबाइल लेते हो, पैसा दिए दुकानदार को, पैसा कहां पहुंचा? फर्म में पहुंचा। क्लियर है बच्चे? तो इस, इस फ्लो को हम क्या बोलते हैं? मनी फ्लो कहते हैं। Money flow refer to the flow factor payment of from, from firms to household, ये ध्यान रखना। For therefore the factor services and the corresponding flow of the consumption of expenditure from the household to the firm for purchase the goods and services produced by the firm. As seen in the diagram, the firms make factor payment. Firm सबसे पहले factor payment करती है to household for their factor services, क्योंकि household ने कुछ services दे रखी हैं। And household spend his income on the purchase of the goods and services produced by the firm. जो फर्म ने बनाया था उस पर खर्च कर देती है। It is also known as the nominal flow. Clear है ना? It involves the exchange of money between two sector. तो बच्चे, एक तो आपने रियल फ्लो, फिजिकल फ्लो पढ़ा, और आपने एक मनी फ्लो और नॉमिनल फ्लो, एक ही चीज होती है। ये क्लियर है? ये बात समझ पाए आप? कोई डाउट है तो पूछिए। हाँ जी बच्चे, तो बात करते हैं हम यहाँ पर रियल फ्लो और मनी फ्लो के बीच में डिफरेंशिएट कर लेते हैं। क्या है meaning? It is the flow, real flow, it is the flow of the goods and services between the firms and the household, and it is the flow of money between the firms and household. Kind of exchange, it involves the exchange of the goods and services और इसमें money. Difficulties in exchange, there are the maybe difficulties of the barter system exchange of the goods and factor services. There is a no difficulties. पैसे तो आने में जाने में दिक्कत नहीं होती है, goods and services में दिक्कत होती है। Alternative, it is also known as the physical flow and it is also known as nominal flow. Clear है बच्चे? सारी बातें डिस्कशन में आ चुकी हैं। क्लियर है? अब explain the concept of the circular flow in a simple economy. इसको सिंपल इकोनॉमी इसलिए कहते हैं क्योंकि यहां पर मैंने क्या लिया आपको टू सेक्टर इकोनॉमी लिया। अभी मैंने अभी मैंने गवर्नमेंट को नहीं अभी मैंने इसमें इंक्लूड करा, मैंने अभी इसमें वो थ्री सेक्टर हो जाता, इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं लाया, अभी वो फोर सेक्टर हो जाता, वो सब लेकर के आऊंगा मैं नेक्स्ट क्लासेस में। बट अभी टू सेक्टर इकोनॉमी में पढ़ रहे हैं। जब ऐसा क्वेश्चन आ जाए ना टू सेक्टर इकोनॉमी मॉडल में, तो हमें दोनों को कंपाइल बताना है, रियल फ्लो और मनी फ्लो दोनों को सब बताना है।
कैसे? कुछ इस प्रकार से। टू सेक्टर वही चीज है, फर्म एंड हाउस होल्ड। तो एक अंदर से बता दो आप, सबसे पहले एक आपके पास में क्या हुआ, हाउस होल्ड से फैक्टर सर्विसेज के लैंड लेबर कैपिटल एंटरप्रेन्योर, बाहर वाला देखें फर्म पे, फर्म ने क्या करा, इसको गुड्स एंड सर्विसेज बनाया और ये हाउस होल्ड तक पहुंचा दिया। एक फ्लो कंप्लीट, इस, इसको बोलते हैं हम real flow and physical flow. अब अंदर वाला देखो क्या हुआ, सबसे पहले फर्म से स्टार्ट होता है। फर्म क्या करता है, फैक्टर पेमेंट करता है like rent, wages, interest, profit household को। और हाउस होल्ड क्या करता है इसको, on goods and services, consumption expenditure on goods and services. Clear है बच्चे, ये समझ पाए आप? हाँ अभी तो हम एमडब्ल्यू एफ में ही क्लासेस रखेंगे बेटा, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि इस वीक में टीटी, हाँ एमडब्ल्यू एफ ही रखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अभी एक दो दिन में टाइम सेट हो जाएगा आपका। क्लियर है बच्चे? तो वो वही चीजें आप रिपीट करेगा, आप इसको एक बार खुद आप पढ़ लेना। तो उम्मीद करता हूँ आज की क्लासेस में आपको इकोनॉमिक ग्रोथ का एक्चुअल मीनिंग पता लगा और सर्कुलर फ्लो का भी इंपॉर्टेंस पता लगा आपको। मनी फ्लो एक डिफरेंट चीज होती है एंड गुड्स एंड सर्विस का फ्लो डिफरेंट चीज होती है, और आज से आप इंपॉर्टेंस गुड्स एंड सर्विसेज के फ्लो पे देंगे। इतना बेस आपका तैयार हो चुका है। कल यहाँ पर मैं गवर्नमेंट की एंट्री कर दूंगा, क्योंकि जरूरी नहीं है कि जो फर्म ने, क्योंकि फर्म के जो पैसा होता है वहां से गवर्नमेंट उठा के ले जाती है एज अ टैक्स, और हाउस होल्ड से भी लेके जाती है एज अ टैक्स पैसा। तो जितना पैसा फर्मों ने हाउस होल्ड को दिया वो पैसा पूरा फर्मों तक नहीं पहुंचा, सरकार ने टैक्स ले लिया। तो क्या गुड्स एंड सर्विसेज के फ्लो में जो गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करेगा उसकी कैपेसिटी कम नहीं हो जाएगी, तो इकोनॉमी बढ़ने की जगह घट नहीं जाएगा? तो उस सिचुएशन में क्या होगा जब गवर्नमेंट एंट्री करती है, तो जो गवर्नमेंट पैसा विड्रॉ करेगी इकोनॉमी से, तो वो पैसा वापस कैसे इंजेक्ट कर सकते हैं हम इकोनॉमी के अंदर, उसमें पढ़ेंगे, जिसको हम लीकेज एंड इंजेक्शन के नाम से आगे हम बैंकिंग सेक्टर के पास में भी जाएंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आप आगे पढ़ोगे। क्लियर है बच्चे?